टाइम था 1492 जब क्रिस्टोफर कोलंबस अमेरिका पहुंचकर ये सोचते हैं कि मैंने तो भारत को डिस्कवर कर लिया। This was the age of great exploration. Explorers just पहुंच ही रहे थे भारत और अफ्रीका में। अब उसके बाद ये पहुंचेंगे भी और इन देशों को एक्सप्लॉइट भी करेंगे और यहाँ से स्लेव्स वगैरह पहुंचाकर उनको यूटिलाइज भी करेंगे, रॉ मटेरियल भी ले जाएंगे। फिर 1885 में ये सारे एक साथ बैठेंगे बर्लिन की एक कॉन्फ्रेंस में और यहाँ करेंगे स्क्रैम्बल फॉर अफ्रीका, मतलब अफ्रीका का पूरा पेपर पार्टीशन। और इस टाइप के इवेंट्स आपको ये डेमोन्स्ट्रेट करते हैं कि किस तरीके से जो फर्स्ट वेव थी globalization की, वैश्वीकरण की, जिसमें पूरी दुनिया एक साथ आ रही थी ट्रेड के फॉर्म में, स्लेव्स को ट्रेड करने के लिए या रॉ मटेरियल्स को, फिनिश प्रोडक्ट्स को ट्रेड करने के लिए, ये फोर्स्ड वेव ऑफ globalization थी। किसी की मर्जी से नहीं हो रहा था, ये सिर्फ कॉलोनिस्ट की मर्जी से हो रहा था। नाउ फास्ट फॉरवर्ड अगेन, अब लोगों के लालच की वजह से हम दो वर्ल्ड वॉर्स देख लेंगे, अलग-अलग कंट्रीज अब अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर लेंगे, लेकिन ये जो globalization है इसकी वेव्स नहीं रुकेंगी। 1980s में इनफैक्ट माइक्रोसॉफ्ट और एप्पल जैसी कंपनीज आती हैं। ये 1985 का स्टीव जॉब्स का एक पिक्चर है जो आई मैक एप्पल के सबसे one of the first computers को डिनोट कर रहा है। अब तो आपको पता ही है आईफोन वगैरह सब कुछ आ गए। तो यहाँ कंप्यूटिंग के वर्ल्ड में रेवोल्यूशंस आते हैं, चाहे वो विंडोज हो, चाहे वो कंप्यूटर्स हो, मोबाइल फोन्स हो, और फिर दुनिया इंटीग्रेट होने लगती है, क्योंकि अब आप किसी भी पर्सन को over a period of time किसी को भी डिस्कवर कर सकते हो, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही थी। इनफैक्ट इसको हेल्प किया था बर्लिन वॉल के गिरने ने 1989 के, क्योंकि उसके बाद कोल्ड वॉर धीरे-धीरे खत्म होने लगा, रशिया और यूएस की जो राइवलरी थी वो मैनेजेबल होने लगी, और फिर आप जानते हो कि वर्ल्ड इंटीग्रेशन की तरफ ज्यादा बढ़ेगा। इनफैक्ट इंडिया भी फोर्स हो गया कि हमें नए पार्टनर्स अब ढूंढने चाहिए, और फिर हमने अपनी इकोनॉमी को वेस्टर्न कंट्रीज के लिए ओपन किया, जो शायद अभी तक नहीं की थी। हमारे बहुत सारे एजुकेटेड इंडियंस 1990s में, जैसे गूगल के सुंदर पिचाई, ये गए यूएस में, क्योंकि एजुकेटेड इंडियंस हैं, इनको कमाने शमाने की जरूरत है ऑफकोर्स, और हमें पैसे की जरूरत है जो घर भेजेंगे, फैमिलीज चलेंगी, और यूएस को ऐसे एजुकेटेड इंडियंस की जरूरत है अपना ये टेक्नोलॉजी का पूरा सिलिकॉन वैली चलाने के लिए। तो ये पूरा आपका आता है सेकेंड वेव ऑफ globalization, जिसका फायदा सबने उठाया। अब ये पूरा वेव तो आ गया, लेकिन इसके साथ कुछ कंसर्न्स हमेशा थे। ऐसा नहीं है कि अच्छी चीज हमेशा आपके लिए सब सिर्फ और सिर्फ अच्छा ही लेके आएगी, कुछ बुरा भी लेके आएगी। जैसे 2001 में 9/11 के आतंकवादी हमले यूएस के अंदर, 2008 के इंडिया में 26/11 के मुंबई अटैक्स, ये globalization का एक डार्क फेस दिखाते हैं, एक काला चेहरा दिखाते हैं, जिसमें आतंकवादी नेशनल बॉर्डर्स की ओपनिंग का फायदा उठाकर आपके ऊपर ही अटैक कर जाते हैं।
कोविड पैंडेमिक ने इस फिनोमिनन को और बेटर तरीके से रिप्रेजेंट किया। जब 2019 में बहुत सारी कंट्रीज को ऐसा लगा कि चलिए अपनी जो नेशनल बॉर्डर्स है ना उसको क्लोज डाउन करना पड़ेगा बॉस, अदरवाइज वायरस फैल देगा, सबको मार देगा। 2020 में ये इंडिया तक आ गया, हमने भी अपनी बॉर्डर्स को क्लोज कर दिया, हमने भी लॉकडाउन डिक्लेयर कर दिया। अब इस टाइम पीरियड तक ऐसा लगा था कि हो सकता है globalization is dead, अब ये दोबारा उस लेवल तक कभी राइज नहीं हो सकता, क्योंकि ट्रेड में, इकोनॉमी में झगड़े चल रहे हैं, टेररिज्म, सिक्योरिटी कंसर्न्स आ रहे हैं, हेल्थ के कंसर्न्स आ रहे हैं। लेकिन अभी फास्ट फॉरवर्ड करो कुछ साल बाद 2024 में, अब आप देखते हो कि ट्रेड ग्रोथ अभी भी राइज हो रही है रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग, चाहे यूक्रेन का वॉर हो गया, चाहे इसराइल हमास का इशू हो गया, इस टाइप के इश्यूज दुनिया भर में है। यूएस और चाइना की ट्रेड राइवलरी है, उसके बावजूद ग्लोबल ट्रेड जो कंट्रीज आपस में ट्रेड कर रही है दैट इज नॉट डिक्लाइनिंग. अभी भी लोग टूरिस्ट बन के बाहर जा रहे हैं, अभी भी लोग उतना ही घूम रहे हैं, अभी भी लोग ट्रेड में उतना ही पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और अभी भी इकोनॉमीज globalization का फायदा आराम से उठा सकती हैं। And that is why this is a constant theme for UPSC. अगर आप सवाल देखो, राइट सिंस 2013 globalization पर हर दूसरे साल या उसके भी पहले सवाल उठ के आ जाता है। शुरुआती सवाल अगर आप देखोगे तो ये अलग-अलग सेक्शंस पर है कि हाँ globalization का क्या इंपैक्ट पड़ता है अलग-अलग सेक्शंस पर। लेकिन उसके बाद के क्वेश्चंस हैं बेसिकली globalization की वजह से आपकी जो कल्चरल आइडेंटिटी है उस पर क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, क्योंकि इंडियन पूरा फैमिली सिस्टम हुआ, कास्ट हुआ, कल्चरली हम globalization की वजह से बहुत ज्यादा इंपैक्ट हुए हैं। ये पूरा इंपैक्ट UPSC ने इसके बाद कवर किया है। इन क्वेश्चंस को हम देखेंगे लास्ट में कैसे सॉल्व करना है। एक और थीम है प्रेजेंट वाली, और वो है globalization एंड न्यू टेक्नोलॉजीज। आज के टाइम पीरियड में टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा राइज कर रही है कि उसका globalization के साथ कुछ रिलेशन है, जैसे क्रिप्टो करेंसी का या फिर नई और ऐसी टेक्नोलॉजीज फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की। इसके बारे में भी यहाँ पर UPSC अब सवाल पूछने लग गया है। मतलब UPSC अब आपसे नॉर्मल चीजें नहीं एक्सपेक्ट करा कि चलो globalization का पॉजिटिव बता दो, नेगेटिव बता दो, या वुमेन पर इंपैक्ट बता दो, एज ओल्ड सेक्शंस पर इंपैक्ट बता दो। ना जी, now he is integrating different different portions here and that is the beauty. तो आज हम इस लेक्चर को इसी थीम के अराउंड पूरा सेंटर करेंगे। इसका आउटलाइन बेसिकली ये होगा कि सबसे पहले आपको हम फैक्टर्स बताएँगे कि अच्छा फैक्टर्स क्या है, क्यों globalization होता है, आपको पता होना चाहिए ना कि क्यों हो रहा है बॉस, राइट। इसके बाद कुछ कुछ चैलेंजेस बताएँगे, कुछ इकोनॉमिक इंपैक्ट्स बताएँगे। हमारे यहाँ पर एग्रीकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है तो एग्रीकल्चर पर कुछ इंपैक्ट्स बताएँगे, और इसके साथ साथ आखिर में कुछ सोशियो कल्चरल इंपैक्ट्स और पूरे जो पॉपुलेशन है उसके अलग-अलग सेक्शंस पर क्या इफेक्ट पड़ता है, जो UPSC का एक पुराना थीम हुआ करता था, दोबारा रिवाइव भी हो सकता है, उसको भी हम आराम से डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। इसी के साथ साथ आप ये भी रिकॉग्नाइज कर सकते हो कि देखो Unacademy सिर्फ और सिर्फ एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म नहीं है, ये ऑफलाइन भी आ चुका है।
ये हमारे टीचर्स हैं जो आपको इंग्लिश मीडियम में पढ़ाते हैं and that too in Karol Bagh centre. तो आप इनके बारे में और जान सकते हो। ऐसे ही यहाँ पर हमारी बैचेस हैं, हिंदी में भी स्टार्ट हो रही हैं, जो आपको मुखर्जी नगर में पढ़ाते हैं। और यहाँ भी आप देख सकते हो अच्छे अच्छे टीचर्स हैं जो आपको ऑफलाइन में पढ़ाते हैं, इनसे जाकर आप कभी, कभी भी आप पढ़ सकते हो ऑफलाइन बैच ज्वाइन करके। इनफैक्ट इसकी डेट जो है ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई, ये बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है। इंग्लिश का थर्टी जुलाई को स्टार्ट हो रहा है, तो आप इसको चेकआउट कर सकते हो। साथ साथ Unacademy का Offline Centre प्रयागराज में भी ओपन हो गया और यहाँ भी आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपको एक अच्छी एजुकेशन मिल जाएगी। और यहाँ भी आप देखो अलग-अलग एजुकेटर्स हैं जो आपको पढ़ाएँगे। तो इनमें से कुछ नाम तो आप ऑलरेडी जानते होंगे, बहुत ही फेमस एजुकेटर्स हैं, राइट। और आप इनकी डेट्स देख सकते हो, ये भी अगस्त स्टार्टिंग में स्टार्ट हो रहा है। इनफैक्ट इन सबके बारे में अगर आपको डिटेल जाननी है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दिए हैं, आप उन लिंक्स को चेकआउट कर सकते हो और, और ज़्यादा इंक्वायरी कर सकते हो। इनफैक्ट आपको अगर फ्री में और ज़्यादा कंटेंट चाहिए तो आप Unacademy ऐप को भी इंस्टॉल कर सकते हो, अगेन जिसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इन कोर्सेज के अलग-अलग फीचर्स हैं, जैसे सी सैट आपको कवर करवाएँगे, एसे कवर कराएँगे, करंट अफेयर्स का पोर्शन इसके साथ ही इंटीग्रेट करवाएँगे ताकि कोई गैप ना रह जाए। प्रैक्टिस आपको साथ में ही करवाने वाले, सेक्शनल चाहे फुल लेंथ टेस्ट हो, जिसकी वजह से आप एग्जाम को अच्छे से अटेम्प्ट कर सको, ताकि अलग से टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने की नीड ना हो, इसी के साथ काम हो जाए, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट है। और क्योंकि आजकल इतना ज़्यादा फ्लड ऑफ मटेरियल्स होता है, गाइडेंस की बहुत कमी पड़ती है, तो साथ-साथ मेंटरशिप एंड गाइडेंस का कॉम्पोनेंट भी यहाँ पर है, ठीक है। तो आप इन्हें भी चेकआउट कर सकते हैं। अब आते हैं globalization की डेफिनेशन पर। मैंने आपको जल्दी जल्दी से कुछ वेव्स बता दिए, कुछ एग्जाम्पल्स बता दिए, बट what is globalization? जब सवाल आता है तो इंट्रोडक्शन में लिखोगे क्या? देखिए, मैं एक कॉमन डेफिनेशन यहाँ पर यूज करती हूँ जनरली, ठीक है। Globalization में बिजनेसेस, आइडियाज, टेक्नोलॉजी, कल्चर सब यहाँ पर इंटीग्रेट हो रहे हैं। लेकिन अगर आपको लिखना हो दो तीन लाइंस में कि globalization आखिर है क्या, तो आप लिखोगे it is a compression of space and time. ये क्या बोल दिया? मान लो आपको मुंबई से न्यूयॉर्क जाना हो, आपको लगेंगे 14-15 आवर्स। इतना ही टाइम पीरियड लगभग आपको दिल्ली से पटना जाने में भी लग जाएगा। मतलब चाहे न्यूयॉर्क और मुंबई का डिस्टेंस ज्यादा हो, लेकिन फ्लाइट से आपको 14-15 आवर्स ही लग रहे हैं। मतलब टाइम का कंप्रेशन हो रहा है। ये क्यों हो रहा है? इकोनॉमीज आपस में इंटीग्रेटेड है, किससे? टेक्नोलॉजी के थ्रू, इंफ्रास्ट्रक्चर के थ्रू, कम्युनिकेशंस के through. So that is nothing but integration of time. और वैसे ही स्पेस का इंटीग्रेशन हो रहा है। अच्छा, यूएस में होने वाली पॉलिटिक्स का क्या आज के टाइम पीरियड में इंडिया पर इंपैक्ट नहीं पड़ता?
इंडिया में अगर कांग्रेस या बीजेपी दोनों में से कोई एक पार्टी इलेक्ट होती है तो उसकी वजह से यूएस पर क्या इंपैक्ट नहीं पड़ता कि कैसे उनको अपनी पॉलिसीज को चेंज करना है? डेफिनेटली एक इम्पैक्ट पड़ता है। इनफैक्ट यूएस में अगर डेमोक्रेट्स पावर में आते हैं तो हमारे लिए प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं कि ह्यूमन राइट्स कंसर्न के बारे में हमारे यहाँ पर इश्यूज राइज होंगे। वहाँ रिपब्लिकन्स आ जाते हैं तो हम ये इस बात से डर जाते हैं कि वो हमारे ऊपर ट्रेड के और ज़्यादा टैरिफ्स लगा देंगे। तो इम्पैक्ट हर जगह, कोई भी एक छोटा इवेंट होता है ना पूरी दुनिया में, उसका इम्पैक्ट पूरे वर्ल्ड पे पड़ता है। और वो इसलिए है क्योंकि कहीं ना कहीं कंप्रेशन ऑफ स्पेस भी हो रहा है। इसको आप एज अ गुड डेफिनेशन लिख सकते हो। इनफैक्ट एक और मैं आपको ऑल्टरनेट डेफिनेशन देती हूँ। Globalization is integration of markets, people and technology. Markets का इंटीग्रेशन, चाइना से फोन मंगा मंगा कर सस्ता यूज करो, पीपल यूएस में जाओ, सऊदी में जाओ, यूएई में जाओ और पैसा कमाओ, घर भेजो। और टेक्नोलॉजी, अलग अलग टेक्नोलॉजिकल लेवल पर यूएस से टेक्नोलॉजी एक्वायर करो, रशिया से टेक्नोलॉजी लो, उसको यूज करो। इन सारी चीजों का इंटीग्रेशन हो रहा है और नेशनल बाउंड्रीज जो हैं वो खत्म हो रही है। भारत की नेशनल बाउंड्री के बियॉन्ड भी जो इवेंट्स हैं वो इंडिया को इम्पैक्ट करते हैं, तो हम कंप्लीटली सोवेराइन तो नहीं रहे। अब आप सो, सोच रहे होगे कि इसमें सबसे पहला फैक्टर तो इसलिए टेक्नोलॉजिकल इंटीग्रेशन ही है। टेक्नोलॉजी जैसे जैसे चेंज हो रही है ना, वैसे वैसे इंटीग्रेशन पर दबाव बनता जाता है। जैसे आज के टाइम पीरियड में आप देख लो, डेटा को यूज करके रोबोटिक्स बनाया जाता है, एआई का एल्गोरिदम्स बनाए जाते हैं। इतना सारा डेटा को यूज करके हमने चैट जीपीटी, बार्ड, पता नहीं क्या क्या बना दिया, राइट। अब भारतीयों के पास इतना डेटा है, चाइनीज के पास इतनी पॉपुलेशन है, इतना डेटा है, क्या हमारे ऊपर प्रेशर नहीं आएगा जापान का, यूएस का कि भैया अपना डेटा दो, हमें बेच दो, या फिर हमें उसका एक्सेस दे दो, हम नई नई टेक्नोलॉजीज बनाएंगे? बिल्कुल आता है। डब्ल्यूटीओ में आधी लड़ाई जापान और भारत की इसी वजह से। ये क्या दिखा रहा है? टेक्नोलॉजी से कंट्रीज के आपस में जो रिलेशंस हैं वो डिफाइन हो रहे हैं। जैसे हमारी टेक्नोलॉजी चेंज हुई, सबके हाथ में मोबाइल आया, सबके हाथ में फिर इंटरनेट आया, इंटरनेट आया तो भैया फेसबुक आया, सोशल मीडिया आया, यूएस में बैठे कजिन से आप आराम से बात कर सकते हो। This is nothing but the factor of technology here. और उसी टाइम पीरियड पे हमने अपनी इकोनॉमी को ओपन कर दिया, 1991 के रिफॉर्म्स। यहाँ तो भैया globalization एक टर्म ही है एलपीजी रिफॉर्म्स में खुद, कि आप जितना भी बॉर्डर में, बॉर्डर से जो ट्रेड हो रहा है, इस बॉर्डर पर जो रिस्ट्रिक्शंस है इसको आप कम कर रहे हो। जो भी आप टैरिफ्स लगाते हो बॉर्डर पर, उसको आपने खत्म कर दिया ऑलमोस्ट। अलग अलग कंट्रीज के साथ इसके बाद फ्री ट्रेड अग्रीमेंट कर दिए, तो उनके साथ ट्रेड तो बहुत अच्छा होगा ही ना। आज यूएस के साथ इंडिया का कितना अच्छा ट्रेड है, काफी सारा हमारा ट्रेड डेफिसिट है। रशिया के साथ हमारा यूक्रेन वॉर के बाद ट्रेड बहुत राइज हो गया है, क्योंकि ऑयल में बहुत अच्छा ट्रेड कर रहे हैं, फिफ्टी सिक्सटी बिलियन डॉलर्स हो गया। So that is nothing but globalization का भी एक इम्पैक्ट है। साथ साथ मोबिलिटी तो बढ़ी रही है, लोग अलग अलग जगहों पे जा रहे हैं, ठीक है। अब देखो इसमें थ्रेट्स हैं, जैसे वेस्टर्न वेस्ट एशियन कंट्रीज को आप देखो, इराक हुआ, अफ्रीका की कंट्रीज हुआ, यमन हुआ। यमन में अभी एक इंडियन फंस गई थी ना किसी का मर्डर करने की वजह से, तो वो ब्लड मनी का पूरा कॉन्सेप्ट आ रहा था। This is nothing but threat कि हमारे डायस्पोरा को थ्रेट है बाहर जाने से, लेकिन उसके बावजूद मोबिलिटी नहीं रुकती है। जिसको कमाना होता है, जिसको जाना होता है, वो कोई ना कोई कंट्री तो ढूंढेगा ना जाने के लिए। So that is nothing but globalization. और इसको आप देखो, इकोनॉमिक कंसिडरेशंस इसकी बहुत हाई है। ट्रेड रूट्स ओपन हो रहे हैं। अच्छा, भारत अलग-अलग अपने ट्रेड रूट्स ओपन कर रहे हैं अलग-अलग कंट्रीज के साथ। ईरान में जाकर हम चाबहार पोर्ट क्यों बना रहे हैं? क्योंकि हमको कनेक्टिविटी चाहिए, हमको यूरोप के साथ सस्ता ट्रेड करना है और पैसा कमाना है ज्यादा से ज्यादा, राइट। हम रशिया के साथ इतने ज्यादा इंटरेस्टेड हैं, तभी तो हम international north south transport corridor बना रहे हैं, I N S T C। ये सारी चीजें कहीं ना कहीं इम्पैक्ट डालती हैं, जिसकी वजह से ट्रेड सस्ता होता है। इनफैक्ट इसराइल हमास वॉर के पहले हम आई टू यू टू की बहुत ज्यादा बात कर रहे थे, है ना। इंडिया, इसराइल, यूएई और यूएसए, और इसका जो न्यू स्पाइस रूट था आई टू यू टू के द्वारा, वो भी हम ओपन करने की बात कर रहे थे। तो ये रूट्स आपके लिए कहीं ना कहीं कॉस्ट को चीप करेंगे, इनएक्सपेंसिव कर देंगे, ट्रांसपोर्टेशन सस्ता कर देंगे, ट्रेड व्यापार ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। ऐसे ही आप देखो यहाँ पर कॉस्ट की भी कंसिडरेशंस है, अलग-अलग फैक्टर्स की वजह से कॉस्ट डाउन होगा। अब बांग्लादेश से जब सस्ता कपड़ा निकलेगा तो वेस्टर्न कंट्रीज उसको क्यों परचेज नहीं करेंगे? डेफिनेटली परचेज करेंगे। लेकिन यहाँ पर कुछ चैलेंजेस भी हैं। ऑफ कोर्स हर चीज में कुछ चैलेंजेस होते हैं। जब आप चैलेंजेस देखोगे तब आपको रियलाइज होगा कि rising inequality one of the most prominent challenges है globalization से रिलेटेड। क्योंकि ये जितना भी globalization हुआ है ना, none of it is fair and just. आज तक जितना globalization हुआ है सब कहीं ना कहीं उसमें कुछ ना कुछ इनजस्टिस जरूर है। जैसे आपको फर्स्ट वेव दिखाया, फर्स्ट वेव में कितना ज्यादा इनजस्टिस हुआ, पूरा फोर्स ही था globalization. ऐसे ही क्या सेकेंड और थर्ड वेव विदाउट फोर्स हो जाएँगे, विदाउट कुछ ड्रामा हो जाएँगे? नहीं होगा। यहाँ पर जो रिच है वो और ज्यादा रिच होता जाता है। एक इंडिया का अमीर इंसान का बच्चा आराम से यूएस जाकर या यूरोप जाकर पढ़ाई कर सकता है, वहां पर जॉब ले सकता है, कंपेयर टू एक गरीब का बच्चा, राइट, वो तो सरकारी स्कूल में पढ़ेगा। अब ऐसे एक्सेप्शंस हैं कि हाँ वो भी बहुत बार अच्छा कर जाते हैं, बट मोस्टली इनइक्वालिटी मेंटेन रहती है। यूएस में भी आप कहीं ना कहीं देखो तो इस इनइक्वालिटी की वजह से आज globalization को बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिएक्शन मिल रहा है। ये आपको एक मैप है 2016 और 2020 का, ये वो चीज दिखा रहा है कि कहाँ से सबसे ज्यादा वोट्स, सबसे ज्यादा मार्जिन से डोनाल्ड ट्रंप जीते हैं प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस में।
यहाँ आप देखो ग्रेट लेक्स के आसपास का एरिया जहाँ पहले कभी इंडस्ट्रीज हुआ करती थी और ब्लू कॉलर वर्कर्स को बहुत ज्यादा जॉब्स मिलती थी, जैसे पिट्सबर्ग का टाउन हुआ, अलग-अलग ऐसे टाउन्स हुए। ये blue collar workers Donald Trump का मास बेस है। ये सबसे ज्यादा आप देखो डार्क कलर्ड में यही है, यही डोनाल्ड ट्रंप को सबसे ज्यादा जितवाते हैं इलेक्शंस में। क्यों? क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि चाइना से आने वाला जितना सस्ता इंपोर्ट है सबको हम धीरे-धीरे खत्म करेंगे, हम मैन्युफैक्चरिंग अपने प्रोडक्ट्स की यूएस में करेंगे, मतलब anti globalization, reverse of globalization. और ये बेचारे जो टाउन्स हैं इनके लोग वाइट कॉलर वर्कर्स तो है नहीं। कैलिफोर्निया की तरह जो यहाँ पर लोकेटेड है, ये कोई सर्विस सेक्टर के प्रोफेशनल्स तो है नहीं जो आराम से माइक्रोसॉफ्ट और एप्पल में बैठ के काम कर रहे हैं, राइट। ये वो वर्कर्स हैं जिनकी जॉब सबसे ज़्यादा globalization की वजह से गई है। चाइना से आने वाले सस्ते इंपोर्ट ने इनके घरों को सबसे ज़्यादा इंपैक्ट किया है। That is why Donald Trump धीरे-धीरे यूएस में इन एरियाज को मोबिलाइज करते हुए राइज किए। अब आप समझ पा रहे होंगे कि इनइक्वालिटी का रिवर्स ऑफ globalization पर और इसके साथ-साथ पॉलिटिक्स पर भी क्या इंपैक्ट पड़ता है। इंडिया में 1990 से जब से globalization आया है, अगर सबसे ज़्यादा किसी सेक्शन ने सुसाइड्स किए हैं तो वो है फार्मर्स। मैं आपको आगे दिखाऊँगी, ये एक मेजर फैक्टर रहा है जिसकी वजह से इंडिया ट्रेड अलग-अलग डब्ल्यूटीओ के जो कॉन्फ्रेंसेज हैं उसमें जाकर अपना एक असर्टिव स्टैंड लेता है और कहीं ना कहीं प्रोटेस्ट करता है और ज़्यादा globalization की तरफ, क्योंकि हमारे सेक्शन सबसे ज़्यादा इंपैक्ट होता है। इसकी वजह से पॉलिटिकल क्राइसिस आता है, जैसे यूएस में rise of Trumpism. Of course political crisis तो आएगा ही सही। आप आज के टाइम पीरियड में यूरोप में देखो, अभी जस्ट फ्रांस में कुछ टाइम पहले इलेक्शंस हुए और वहाँ पर मरीन ले पेन की वाइट राइट विंग पार्टी ने सबसे ज्यादा वोट्स कलेक्ट किए। क्यों? क्योंकि लोग परेशान थे globalization की वजह से, इमानुएल मैक्रोन की पॉलिसीज की वजह से, जो इंटीग्रेशन होता है ट्रेड में उसकी वजह से। और इनका कहीं ना कहीं गुस्सा तो दिखाई देगा, रिएक्शंस आपको दिखाई देंगे। ऐसे ही आप देखो, ये आपके कमलनाथ है, पुराने मिनिस्टर है, एग्रीकल्चर मिनिस्टर। डब्ल्यूटीओ में 2007 में एक कॉन्फ्रेंस हो रही थी, यहाँ पर ये अचानक से यूएस ब्राजील के साथ एक मीटिंग थी, उससे अचानक से उठ गए और जोर-जोर से मीडिया के सामने बोलने लगे कि हमारे फार्मर्स का इंटरेस्ट है और इसीलिए भारत डब्ल्यूटीओ की अग्रीमेंट ऑन एग्रीकल्चर की बात मानेगा ही नहीं, हम अग्रीमेंट करेंगे ही नहीं, क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर में हमारे फार्मर्स का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। इसके बाद कमलनाथ को इररिस्पॉन्सिबल कहा गया, जिद्दी कहा गया, स्टबन कहा गया इंटरनेशनल मीडिया में। उसके बावजूद ही वाज असर्टिव। देखो पॉलिटिकल बेनिफिट तो चाहिए ही सही, लेकिन एक ये पूरा फिनोमिना आपको ये दिखाता है कि कैसे एग्रीकल्चर में इंडिया के ऊपर जो इम्पैक्ट पड़ा है, जो फार्मर सुसाइड्स हुए नाइनटीन नाइंटीज़ की वजह से, नाइनटीन नाइंटीज़ से, इसके बाद से इंडिया कितना हेजिटेंट था और फिर इंडिया की बात माननी पड़ी, यूएस को हमारे लिए कंसेशंस देने ही पड़े डब्ल्यूटीओ में, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में। लेकिन हाँ, ये ज़रूर आपको ये दिखा रहा है कि कैसे एग्रीकल्चर इम्पैक्ट हुआ है, जिसकी वजह से हम पूरी पूरे globalization की तरफ नहीं रहते। हमारे फैमिली सिस्टम को कौन भूल सकता है, वे ऑफ लिविंग ही हमारा पूरा चेंज हो गया है। पहले हो सकता है आप ब्रेकफास्ट में दाल ढोकला खाते हो, खमन खाते हो, लेकिन अब ऑफकोर्स आप ब्रेड प्रेफर करते हो। हमारे किचन के टेबल से लेकर हमारे टॉयलेट तक पूरे वे ऑफ लाइफ को globalization ने चेंज कर दिया और इसके रिएक्शंस होना नेचुरल है। दैट्स वाई आप देखते हो कल्चरल लेवल पर UPSC आज तक चार बार सवाल पूछ चुका है कि क्या-क्या कल्चर में चेंज हुआ है। ये होमोजेनाइजेशन का एग्जाम्पल है कि कैसे globalization ने सारी चीजों को एक जैसा कर दिया, होमोजेनाइज कर दिया। हम जो म्यूजिक प्रेफर करते हैं, हम जो डांस प्रेफर करते हैं, पहले हो सकता है आप क्लासिकल म्यूजिक सुनते हो, अब जितने बॉलीवुड सॉन्ग्स आएंगे सब में गिटार यूज होगा, सब में वेस्टर्न म्यूजिक यूज होगा। पहले हो सकता है आप इंडिजिनस इंडिया के खुद के आइकॉन्स को फॉलो करते हो, अब हो सकता है आप माइकल जैक्सन को भी फॉलो करो, टेलर स्विफ्ट को भी फॉलो करो। तो चाहे म्यूजिक हो, चाहे डांस हो, चाहे फूड हो, पहले हो सकता है आपको बड़ी-बड़ी सिटीज में, दिल्ली मुंबई में दाल बाटी आराम से मिल जाती हो, लेकिन अब नहीं मिलेगा। लिट्टी चोखा आराम से मिल जाता हो, लेकिन अब बहुत कम मिलेगा। अब आपको बर्गर, पिज्जा, ये सारी चीजें ज्यादा मिलेंगी। So that is food. Food में भी ये होमोजेनाइजेशन हुआ है कहीं ना कहीं। अब ऐसे आपका जितना भी वे ऑफ लाइफ है, सब में होमोजेनाइजेशन कहीं ना कहीं हमने देखा है। इसके रिएक्शंस भी आते हैं। रिएक्शंस कैसे? लड़कियों को जीन्स नहीं पहनना, मोबाइल फोन्स में रिस्ट्रिक्शंस कि मोबाइल फोन्स हर कोई यूज नहीं कर सकता, खाप पंचायत अलग-अलग अपने एरियाज में विमेन पर रिस्ट्रिक्शंस लगा देंगे। ऐसे ही अलग-अलग आप रिएक्शंस देखोगे। फूड के टर्म्स में कुछ फूड को आप गलत समझने लग जाओगे, खराब समझने लग जाओगे। इंडिया की खुद की कंपनीज हमारे खुद के कल्चर पर राइज होकर और हमें कैपिटलाइज करने की कोशिश करेंगे कि हमें पैसा दो। जैसे पतंजलि वगैरह का आपने देखा होगा स्टेटमेंट आया था ना, Ayurveda is a stupid science, that was nothing but a reaction, reaction है वेस्टर्न उसका, ठीक है, वेस्टर्न साइंसेस का। तो एक रिएक्शनरी फिनोमेना भी आता है, लेकिन कहीं ना कहीं इनका इंटीग्रेशन भी आता है कल्चरल लेवल पर, आइडेंटिटी के लेवल पर, जब ये दोनों चीजें इंटीग्रेट होने लग जाती हैं। अब वेस्टर्न कंट्रीज हमारे कंसर्न्स का ध्यान रखते हुए हम, हमें चीजें बेचती हैं, बड़ी-बड़ी कंपनीज हुई। अब सिर्फ और सिर्फ वेस्टर्न म्यूजिक ही आपको आईपैड में और अलग-अलग चीजों में सुनने को नहीं मिलेगा, हो सकता है आपको इंडियन म्यूजिक भी सुनाई दे। तो this is nothing but a mixture. अब इस मिक्सचर के आप अलग-अलग एग्जाम्पल सोच सकते हो, लेकिन ये कहीं ना कहीं आपको पॉजिटिव इफेक्ट्स पर लेकर जा रहे हैं कि क्या पॉजिटिव इफेक्ट्स हुए, स्पेशली इकोनॉमी के लेवल पर।
एक है डायस्पोरा, ठीक है, हम बाहर जाके कमा रहे हैं, लेकिन क्या बाहर के लोग हमारी ज़्यादा रिस्पेक्ट कर रहे हैं, हमारी हेल्प कर रहे हैं हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ में? बिल्कुल। आप इमेजिन नहीं करोगे हम यूएई से कितने ज़्यादा फंड्स मंगाते हैं भारत में एफडीआई के फॉर्म में, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के फॉर्म में। इनफैक्ट हमने एक फंड बनाया था, national infrastructure investment fund NIIF, जिसमें यूएई और सऊदी के पेंशन फंड्स काफ़ी हद तक इन्वेस्ट करते हैं। ये बाहर की कंट्रीज हमारे यहाँ इन्वेस्ट कर रही हैं क्योंकि इन्हें पता है कि globalization के चलते ये इन्वेस्ट कर सकते हैं और जितना भी हमारी इकोनॉमी में इन्वेस्ट करेंगे उसके रिटर्न्स इन्हें भी मिलेंगे। ऑफ कोर्स इंडिया एक राइजिंग ग्लोबल पावर है, तो इन्वेस्टमेंट्स आते हैं। ऐसे ही आप देखो 1990 से जब से इकोनॉमी ओपन हुई है, मेट्रो सिटीज में ऐसे कॉल सेंटर्स ओपन हो गए हैं। अब अगर यही कॉल सेंटर मैं यूरोप में ओपन करती हूँ तो यहाँ से 10 गुना ज़्यादा कॉस्ट लगती है, लेकिन मैंने सस्ते में यहाँ ओपन किया, पॉपुलेशन इंग्लिश तो बोल ही रही है तो कुछ ना कुछ करके मैनेज तो कर ही लेती है, तो ऐसे करके आप कॉस्ट बचा रहे हो, राइट। और यही कॉस्ट बचाकर कहीं ना कहीं दोनों कंट्रीज फायदा लेने की कोशिश करती है, यूएस भी, यूरोपियन कंट्रीज भी, हम भी। ऐसे ही आप देखो दूसरे और एडवांटेजेस हैं। फ्लिपकार्ट है, फ्लिपकार्ट ने क्या किया, अपने आप को ई कॉमर्स के स्केल पर राइज किया। आप में से हर कोई फ्लिपकार्ट से सामान मंगाता होगा। अब उसके बाद इन्होंने जब प्रॉब्लम्स फेस होने लगी तो इन्होंने अपने आप को वॉलमार्ट को से, सेल कर दिया। ये स्टार्टअप इंडस्ट्री का राइज है। स्टार्टअप्स को काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट एक्चुअली बाहर से आता है, स्टार्टअप्स का आइडिया काफ़ी ज़्यादा फॉरेन से आता है, स्टार्टअप्स ग्लोबलाइज्ड लेवल पर ज़्यादा इंटीग्रेट होते हैं, ये टेक्नोलॉजी का ज़्यादा यूज़ करते हैं ताकि अपने आप को ग्रो कर सकें, और ये भी globalization की ही एक स्टोरी है। इंडिया जब भी अपने आप को अब राइज करवाने की कोशिश करता है, जैसे मैं अपनी मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाना, तो इंडिया कॉन्फ्रेंसेस करता है, जैसे मेक इन इंडिया के लिए कुछ इन्वेस्टर समिट कर दी, जैसे वाइब्रेंट आपने कोई समिट कर दी इन्वेस्टमेंट के लिए, रिसर्जेंट राजस्थान, वाइब्रेंट गुजरात, ये सारी समिट्स हम करते हैं। इसका पर्पस ही ये होता है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट को आपको इन्वाइट करना है, कुछ और नहीं करना, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा बाहर से इन्वेस्टमेंट है। अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट्स, इवन तमिलनाडु की स्टेट गवर्नमेंट इस टाइप के इन्वेस्टर समिट्स करती है। आइडिया यही होता है कि बढ़ती हुई जो globalization का वेव है उसका फायदा उठाना। इसका मतलब ये नहीं है कि नेगेटिव इम्पैक्ट्स नहीं है या फिर हम अपने आप को नेगेटिव से बचाने की कोशिश नहीं करते। जैसे एग्रीकल्चर में मैंने आपको बताया, अब हमारे फार्मर्स को इम्पैक्ट ना हो, बाहर ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड से सस्ता मिल्क हमारे यहाँ पर बिके और उससे हमारे फार्मर्स और ज़्यादा सुसाइड ना करें, इसको रोकने के लिए इनफैक्ट मोदी जी ने RCEP, regional comprehensive economic partnership को साइन करने से ही मना कर दिया था।
ताकि यहाँ से सस्ता मिल्क आकर हमारे फार्मर्स को और ज़्यादा इम्पैक्ट ना करे। तो हम globalization से खुद को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पॉजिटिव्स भी हैं जो रिकॉग्नाइज करने पड़ेंगे और दैट्स वाई globalization कभी कंप्लीटली डेथ में नहीं जा सकता और इसलिए ये phoenix की तरह हर बार अपना फॉर्म चेंज करके राइज होने लगता है, हर बार ये अपने आप को बेटर बना लेता है। तो आप इसको देखते हो नेगेटिव इम्पैक्ट्स, एग्रीकल्चर का श्रिंक होना, हमारी लाइवलीहुड्स का खत्म होना, यूएस से सस्ता वीट आएगा वो हम खरीदेंगे तो हमारा ये जो फार्मर है ये इम्पैक्ट होगा। ये हम नाइनटीन नाइंटीज़ से देख रहे हैं, इनफैक्ट आज से नहीं है, ये तब से ही है जब से हमारी इकोनॉमी ओपन हुई है। लेकिन कहीं ना कहीं गवर्नमेंट इससे बचने की भी कोशिश करती है। जैसे बासमती राइस का आप एग्जाम्पल ले लो, इंडिया के बहुत सारे ऐसे पार्ट्स हैं जैसे पंजाब हुआ, हरियाणा हुआ, इनफैक्ट एमपी मध्य प्रदेश हुआ, जहां पर बासमती राइस ग्रो करता है। अब इसके लिए फार्मर्स को सपोर्ट कौन करती है? गवर्नमेंट। अब जब ये बिकता है तो किसको फायदा होता है? गवर्नमेंट को भी और पीपल को भी, फार्मर्स की भी इनकम राइज होती है। तो इसके एक्सपोर्ट से इस बासमती राइस को जिसको फॉरेनर्स प्रेफर कर रहे हैं खाना, इसके एक्सपोर्ट से ही इनकम राइज हो रही है, राइट। तो ये एक एस्पेक्ट है। अब इसके बाद आप देखो और भी बहुत सारे नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं जिसकी वजह से आप globalization को क्रिटिसाइज करते हो। जैसे मोनसेंटो का सीड्स बनाना और ऐसे सीड्स बनाना जो पिंक बोलवाम अटैक से हमें बचा सके कॉटन के टर्म में। अब जब ये ऐसे सीड्स बनाती हैं कंपनीज तो ये टर्मिनेटर सीड्स बना देती हैं कि ऐसे सीड्स बना दो जिसकी वजह से फार्मर को कंपनी पर ही डिपेंड रहना पड़े, निर्भर रहना पड़े। और ये इस सीड को बचाकर अगली बार जब ग्रो करते हैं, सॉइल में उगाते हैं, तो ये स्टराइल हो जाता है सीड। ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन इससे इम्पैक्ट पड़ता है फार्मर पर जिसको हर बार ये सीड, ये जो बीज है, ये खरीदना पड़ता है कंपनी से, और कंपनी कॉन्स्टेंटली फायदा उठा रही होती है। अब इसको रोकने के लिए गवर्नमेंट खुद रेगुलेशंस लाती है, तो ठीक है, हम एज सच इसको इससे डील भी कर रहे हैं, बट हाँ आप देख ही पा रहे होगे कुछ नेगेटिव और पॉजिटिव इम्पैक्ट जरूर हैं। ऐसे ही आगे बढ़ते हैं, एक और नेगेटिव इम्पैक्ट आपको दिखता है जब भी ग्लोबल लेवल पर कोई इवेंट होता है उसका इम्पैक्ट हमें पड़ता है। जैसे कमोडिटी प्राइसेस आप देख लो, जैसे जैसे रशिया यूक्रेन का वॉर आगे बढ़ा है, जैसे जैसे ये ग्लोबल लेवल पर इंस्टेबिलिटी आगे बढ़ी है, पैंडेमिक हुआ है, तब आप देखो कमोडिटी प्राइसेस, चाहे फूड हो, फ्यूल हो, ग्रेन हो, सबके प्राइसेस धीरे धीरे बढ़ गए थे। तो चाहे मुझे खाने को मिल रहा हो, चाहे मैं बाहर से कुछ भी इंपोर्ट कर सकती हूँ, लेकिन अगर वो महंगा है तो वो गरीब को ज़्यादा इम्पैक्ट करेगा, राइट। अब देखिए क्लाइमेट पर भी globalization का अपना खुद का एक इम्पैक्ट पड़ रहा है। कैसे पड़ रहा है? ये स्पीच आपको याद होगी, एक एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं ग्रेटा थनबर्ग, इन्होंने यूनाइटेड नेशंस में एक स्पीच दी थी, हाउ डेयर यू, जहाँ इन्होंने पॉलिटिशियंस को चैलेंज किया था कि आप लोग क्लाइमेट चेंज पर कोई भी इफेक्ट नहीं ले रहे हो, कोई भी एक्शन नहीं ले रहे हो, जिसकी वजह से हम फ्यूचर जनरेशंस का फ्यूचर इम्पैक्ट कर रहा है। एंड ये आप कैसे कर सकते हो, आप अपनी फ्यूचर जनरेशंस को कैसे हार्म कर सकते हो, हाउ डेयर यू। और यहाँ ग्रेटा थनबर्ग ये भी बताती हैं कि देखो जो एलीट है ना, जो दुनिया भर में अमीर आदमी है, वो प्लेन में ट्रैवल करता है पहले बहुत सारे क्लाइमेट इमिशंस करके, उसके बाद वो जाता है क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस में और वहाँ पर जाकर डेयरी और मीट कंज्यूम करता है। मीट को ग्रो करने में इनफैक्ट काफी सारा सी ओ टू रिलीज होता है। तो आप देखो जो एलीट है उसका लाइफस्टाइल ही सी ओ टू इमिशंस की तरफ काफी ज्यादा सेंटर्ड है। एलीट जितनी एनर्जी को कंज्यूम करता है ना, उससे बहुत ज्यादा सी ओ टू रिलीज होती है। तो अगर आपको किसी पर एक्शन लेना है तो वो है एलीट। और जो इनइक्वालिटी है उसको आप ऑटोमेटिकली कम कर सकते हो अगर एलीट के सी ओ टू कंजम्पशन पर ध्यान दो। और ये वही एलीट है जो सबसे ज्यादा ग्लोबलाइज्ड है, जिसने globalization का सबसे ज्यादा बेनिफिट लिया है। तो अगर आपको किसी चीज पर एक्शन लेना है तो वो globalization भी है। globalization को ज्यादा से ज्यादा सस्टेनेबल बना दो, सी ओ टू इमिशंस या क्लाइमेट चेंज ऑटोमेटिकली टैकल हो सकता है। एक अच्छा इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव है। अब फैमिली पर क्या इंपैक्ट हुआ है, देखिए जब आप वेस्टर्नाइजेशन के इन्फ्लुएंस में आते हैं, जब आप बाहर के कल्चर को अडॉप्ट करते हैं, तो आप देख सकते हो इंडिया में भी डिवोर्स रेट्स राइज हुए, फैमिली स्ट्रक्चर चेंज हुआ, सिंगल पेरेंट फैमिलीज राइज हुई हैं, जो न्यूक्लियर फैमिली है उसका ट्रेंड राइज हुआ है। हालाँकि कुछ सिटीज में आप देखते हो कि अब दोबारा न्यूक्लियर से कुछ हद तक जॉइंट फैमिली भी दोबारा आने लगी है, ग्रैंड पेरेंट्स की केयर वगैरह करने के लिए। बट ओवरऑल आप देखो फैमिली स्ट्रक्चर में चेंज जरूर आया। हो सकता है विमेन की डिसीजन मेकिंग में आप एक एम्पावरमेंट देखो यहाँ पर, लेकिन कहीं ना कहीं चिल्ड्रन और एल्डरली पर globalization के नेगेटिव इम्पैक्ट जरूर आए हैं। और ये भी जब आप कल्चरल आइडेंटिटी वाला आंसर लिखें तो डेफिनेटली इसको ध्यान में रखना चाहिए कि क्या फैमिली पर इम्पैक्ट आए हैं और कैसे उनको टैकल किया जा सकता है। जैसे यहाँ एक चीज ध्यान रखने की है कि आपको ब्लाइंडली हो सकता है ग्लोबल कल्चर को फॉलो नहीं करना, वेस्टर्नाइजेशन पर ब्लाइंडली फोकस नहीं करना। हमारे म्यूजिक, फैशन, डांस, ड्रामा जिन पर जो भी वेस्टर्नाइजेशन का इम्पैक्ट आ रहा है उसको ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, लेकिन अगेन इन्हें बहुत ज़्यादा रेजिस्ट भी नहीं करना है। आपको हाइब्रिडाइजेशन पर फोकस करना है, कैसे इन चीज़ों का एक प्रॉपर मिक्सचर इंश्योर कर सकते हैं उस पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है, जिससे हमारी सोसाइटी एक अच्छे और प्रोग्रेसिव पाथ की तरफ बढ़ सके।
अब आते हैं सेक्शंस पर कि क्या globalization के अलग अलग सेक्शंस पर इम्पैक्ट आए हैं। जैसे ये एक टेबल है जिसको अगर आप ध्यान रख लोगे तो मोटा मोटी आप समझ जाओगे। इसके साथ हम वैल्यू एडिशन पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। जैसे विमेन, अब विमेन पर आपको समझ में आ ही रहा होगा globalization की वजह से पिंक जॉब्स बढ़ी हैं। न्यूज चैनल्स में आप देखते हो ना कि एक सर्टेन वे में विमेन को दिखाया जाता है। तो जितनी पिंक जॉब्स हैं, टीचर्स की, नर्सेस की, मीडिया पर्सन्स की, सबकी कहीं ना कहीं यहाँ पर विमेन की एम्पावरमेंट हुई है। अब क्योंकि globalization आया है, फैमिली स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है, एजुकेशन का राइज हो रहा है, तो एजुकेशन विमेन को ज़्यादा मिली है, यहाँ इंप्रूवमेंट्स हो रहे हैं। वर्क लाइफ बैलेंस में वही इंप्रूवमेंट आप देखते हो, एजुकेशन ज़्यादा है तो पे ज़्यादा बढ़ेगा, विमेन सेंटर्ड जॉब्स आई हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इनइक्वालिटीज़ भी आई हैं। आप देखो यहाँ पर विमेन के ऊपर डुअल बर्डन है, घर भी चलाने का, बाहर भी मैनेज करने का चीज़ों को, और साथ साथ जो ग्लास सीलिंग है वो कंटिन्यूड है। कहाँ पर? ऑफिस स्पेस में। कैसे? जो भी हाई पेइंग जॉब्स हैं, जो सबसे ज़्यादा रिवॉर्डिंग जॉब्स हैं, लीडरशिप वाली पोजीशंस हैं, वो जाती हैं मेल्स को, और जो लोअर लेवल की जॉब्स हैं वो जाती है विमेन को। तो ये आप एक इम्पैक्ट देख सकते हो जिसको globalization से कनेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है यूथ। देखो यूथ एजुकेटेड हो रहा है, यूथ को बाहर के ट्रेंड्स का पता चल रहा है, बाहर के आइडियाज़ का पता चल रहा है। आज जितनी भी हैपनिंग्स होती हैं वर्ल्ड में, चाहे यूएस के इलेक्शंस ही क्यों ना हो, आप वो घर बैठे-बैठे देख सकते हो। दैट एम्पावर्स द यूथ. ये आपको एजुकेट करता है, अवेयर करता है, एम्पावर करता है। लेकिन क्योंकि वर्ल्ड लेवल पर इंडिया को कम्पीट करना पड़ता है मैन्युफैक्चर्ड गुड्स में, इसकी वजह से यूथ के जॉब्स पर इम्पैक्ट आता है। जो जनरेशन गैप है यूथ का अपने पहले वाली जनरेशन से, पेरेंट्स की जनरेशन से, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब क्योंकि आप globalization को देख रहे हो और ग्लोबल लाइफस्टाइल फॉलो कर रहे हो, बर्गर, पिज्ज़ा, जंक फूड खा रहे हो, तो हेल्थ कॉन्सिक्वेंसेस बढ़ रहे हैं। आज इंडिया में काफ़ी सारा ऐसा यूथ है जो प्री डायबिटिक है और लोगों को पता भी नहीं होता कि वो प्री डायबिटिक है। टेस्ट वगैरह जब करवाए जाएं तब करवाए जाएं, उसके बाद पता पड़ता है। So that is the impact of a global lifestyle, जो लाइफस्टाइल आपने बाहर से फॉलो किया। ऐसे ही आप देखो ट्राइबल एरियाज हैं। अब कोविड के टाइम पीरियड पर बहुत सारे ऐसे ट्राइब्स थे जो गिलोय का जूस बेच रहे थे, तो दैट इज इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज. ऐसे काफ़ी सारे ट्राइबल्स हैं, कुछ कुछ ट्राइबल्स अफ्रीका में जाते हैं और वहां पर जाके अपने मेडिसिनल प्रोडक्ट्स को बेचते हैं, तो ये फायदा उठा रहे हैं globalization का। एजुकेशन का एक्सेस इनके लिए बढ़ जाता है क्योंकि गवर्नमेंट अलग-अलग ऐप्स के थ्रू इनको अपनी खुद के लैंग्वेज में पढ़ा पाती है। ये आप देखो केरला में भी है, इंडियन गवर्नमेंट भी इसको ट्राई करती है, लेकिन कहीं ना कहीं नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ता है जब आप इनके कल्चर को देखते हो, जब आप ये देखते हो कि इनके रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, इनका जो जंगल, इनकी जो ज़मीन है, इनका जो जल है, उनसे इनका खुद का कंट्रोल छीना जा रहा है और वहाँ पर आ जाते हैं आउटसाइडर्स और ज़्यादा मिनरल एक्सप्लॉयटेशन के लिए, कोल प्लांट बनाने के लिए, स्टील प्लांट बनाने के लिए। तो कहीं ना कहीं आप देखते हो एक्सप्लॉयटेशन globalization से रिलेटेड है। बाहर की कंपनियां जब इन्वेस्ट करती हैं तभी तो ये सारी चीज़ें हो पाती हैं। Same as for unemployment.
अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता जाता है जब आपका खुद का अपने रिसोर्सेज से कंट्रोल खत्म हो जाए। इनफैक्ट आपका एनवायरनमेंट बेस से डैमेज हो रहा है, तो ये इम्पैक्ट ट्राइबल्स पर पड़ता है। अब आप जब एल्डरली को देखते हो तो क्योंकि globalization की वजह से टेक्नोलॉजी आपके पास पहुँच रही है, सस्ता स्टेंट आपके पास पहुँच पा रहा है, सस्ती डायबिटीज की दवाइयाँ पहुँच पा रही है, तो हेल्थ केयर का एक्सेस बढ़ जाएगा। क्योंकि globalization है, दुनिया के किसी भी कोने में जाकर आप सस्ते में किसी डॉक्टर को दिखा सकते हो, तो हेल्थ केयर एक्सेस बढ़ गया, सोशल कनेक्शंस बढ़ गए। बट अगेन क्योंकि दुनिया बिजी है अपने आप को ग्रो करवाने में, ग्लोबलाइज्ड होने में, फैमिली का जो स्ट्रक्चर है वो चेंज हो गया है globalization के चलते। जितनी जॉब्स हैं यूथ को वो सब सिटीज़ में मिल रही है, यूथ जो है वो सिटीज़ की तरफ बढ़ रहा है और एल्डरली अपने होम टाउन में अकेले। दैट्स वाई आप देखो इकोनॉमिक मार्जिनलाइजेशन कहीं ज़्यादा बढ़ जाता है। और जो सोशल डिस्कनेक्शंस होते हैं, आप नेट पर एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो सकते हो, बट एक्चुअल में अपनी फैमिली के साथ, क्लोज वंस के साथ जो डिस्कनेक्शंस हैं वो राइज कर जाते हैं। तो ये इम्पैक्ट कहीं ना कहीं आप एल्डरली पर देखते हो। ऐसे ही अगर आप L G B T plus community या ऐसी कोई मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी की बात करो तो देखो इनके राइट्स के बारे में globalization के पहले कोई बात भी नहीं करता था। globalization के बाद जो रेनबो रैलीज है, रेनबो फेस्टिवल्स है, ये सब आने लगा है, तो अब इनका जो सोशल एक्सेप्टेंस है वो भी बढ़ने लगा है। यूएस में हमने ऐसे ऐसे मूवमेंट्स देखे कि गे राइट्स को लीगलाइज करने के साथ साथ गे मैरिज को भी लीगलाइज करो। जो मैरिज वहाँ पर हेट्रो सेक्सुअल तरीके से होती है मेल और फीमेल में, वैसे ही मैरिज गेस के लिए भी करो। तो ये सारे प्रोविजंस के चलते कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट इंडिया पर भी पड़ा है। आप याद कीजिए पुट्टास्वामी जजमेंट, जहाँ पर राइट टू प्राइवेसी को एक फंडामेंटल राइट की तरह डिक्लेयर किया गया। इसके बाद एक जजमेंट आया नवतेज सिंह जौहर, जिसमें फाइनली जो होमोसेक्सुअल बिहेवियर था उसको डीक्रिमिनलाइज किया गया। आईपीसी से हमने ऐसे प्रोविजंस हटा दिए कि अगर आप अकेले में होमोसेक्सुअल बिहेवियर दिखाते हो तो आपके ऊपर कुछ सजा होगी। अब ये दिखा रहा है कि कैसे एक्सेप्टेंस बढ़ रहा है, लेकिन वहीं पर नेगेटिव इम्पैक्ट ये है कि हो सकता है हैरेसमेंट बढ़ जाए, हो सकता है इनके खिलाफ जो नैरेटिव है वो सोशल मीडिया पर चलाया जाए, जिसकी वजह से एलजीबीटीक्यू और ज़्यादा कहीं ना कहीं हैरेस्ड फील करें और लीगल तौर पर भी इनइक्वालिटीज बढ़ सकती हैं। बाहर का पैसा आ जाएगा अलग अलग जो आपके कंजर्वेटिव सेक्शंस है, क्रिश्चियन कंजर्वेटिव सेक्शंस का, इंडिया में केस लड़ने के लिए किसी एलजीबीटी के खिलाफ या एलजीबीटी कम्युनिटी के खिलाफ, तो वो आप इम्पैक्ट देख सकते हो globalization की वजह से। लेकिन अभी तक देखा जा रहा है कि प्राइमरली पॉजिटिव इम्पैक्ट काफ़ी हद तक है। ऐसे ही डिफरेंटली एबल्ड आप देखो, यहाँ डिफरेंटली एबल्ड को globalization की वजह से जो टेक्नोलॉजी है, जो फंड्स है, उसका एक्सेस मिल पा रहा है। काफ़ी सारे एनजीओज हैं फॉरेन फंड्स का यूज़ करके डिसेबल्ड लोगों को, डिफरेंटली एबल्ड लोगों को हेल्प कर पा रहे हैं। बट कहीं ना कहीं नेगेटिव इम्पैक्ट ये होता है कि ये सेक्शंस कभी ना कभी लेफ्ट आउट हो जाते हैं।
जब ग्लोबल ग्रोथ पर फोकस हो रहा है तो इंग्लिश एजुकेशन पर, एलीट एजुकेशन पर, एक सर्टेन बिल्डिंग में आपको एजुकेशन मिले उस पर फोकस है, और हो सकता है वो बिल्डिंग डिसेबल्ड फ्रेंडली ना हो, हो सकता है वो दिव्यांगजन के लिए प्रॉपरली नहीं बनाई गई हो, तो जो डिसेबल्ड है, जो डिफरेंटली एबल्ड पर्सन है, वो बाहर हो गया, एक्सक्लूड हो गया अच्छे एजुकेशन से, अच्छे हेल्थ केयर अपॉर्चुनिटीज से, और कहीं ना कहीं वो रेस में पीछे छूट सकता है unless and until government support ना करे। तो इसका जो फाइनल आउटकम है, जो सोल्यूशन है, वो आप यही लिख सकते हो कि ये जितनी प्रॉब्लम्स है, जो नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं, ये उन सेक्शंस को ज़्यादा देखने को मिलती है जो वल्नरेबल है, जो कमज़ोर ग्रुप्स हैं, और इसलिए आपको इन सारी नेगेटिव इम्पैक्ट से डील करने के लिए गवर्नमेंट को अलग-अलग स्टेप्स लेने पड़ेंगे, और अगर हम वो स्टेप्स ले लेते हैं तो हम आराम से globalization से डील कर पाएंगे, फिर कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, राइट। ऐसे ही आप देखो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन 4.0, एआई, रोबोटिक्स, डेटा एनालिटिक्स का आना, इंटीग्रेशन का आना, इतनी सारी चीज़ें हैं, कहीं ना कहीं इससे globalization बढ़ेगा, और जब ये globalization बढ़ेगा तब आप एक नई वेव देखोगे, चाहे वो ह्यूमनाइड रोबोट सोफिया का आना हो या अलग-अलग ऐसे और रोबोटिक फीचर्स का आना हो, चैट जीपीटी बर्ड का आना हो, चाहे ऐसे और अलग-अलग और आपके पास जीपीटीज आ जाए, अलग-अलग टेक्नोलॉजीज आ जाए, आप कहीं पर भी किसी आइलैंड पर बैठकर भी अपने लैपटॉप में सॉफ्टवेयर, अगर आप एक प्रोफेशनल हो तो आराम से काम कर सको, कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। इससे हो सकता है आपको फ़ायदा हो, लेकिन बहुत सारे लोगों की जॉब्स पर और इम्पैक्ट हो जाए, जो बेचारे यूएस में रह रहे हैं, यूरोप में रह रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हो सकता है आपको वहाँ की कंपनीज को कम पैसा देना पड़े यूएस या यूरोप के प्रोफेशनल के कंपैरिजन में। तो ये सब इम्पैक्ट कहीं ना कहीं पड़ सकता है, अगेन because of 4.0, globalization 4.0, और इनफैक्ट ये इम्पैक्ट दिखने को भी मिल रहा है। माइग्रेशन के खिलाफ बहुत ज़्यादा यहाँ पर रिएक्शंस आ रहे हैं। यूरोप से बहुत सारे ऐसे माइग्रेंट हैं जो इराक, सीरिया से आते हैं यूरोप की तरफ, फिर स्ट्रेट ऑफ डोवर पार करके इंग्लैंड में घुस जाते हैं लंदन में रहने के लिए, ताकि इंग्लैंड की सरकार से ये सपोर्ट मांग सके कि भाई माई बाप हमें सपोर्ट दे दो, हम तो सताए हुए लोग हैं और हमें असाइलम दे दो। लेकिन इंग्लैंड में रिसेंट टाइम पीरियड में एक बिल पास किया था। अब ये लोग जो क्रॉस करते हैं स्ट्रेट ऑफ डोवर को, उनको ये लंदन में नहीं बिठा के रखते हैं कि तुम्हारी एप्लीकेशन पेंडिंग है, ठीक है, जब तक लंदन में बैठ जाओ। ये भेज देते हैं इन लोगों को अफ्रीका में रवांडा नाम के देश में, और रिटर्न में इंग्लैंड रवांडा को पैसा दे देता है कि तुम संभालो इन माइग्रेंट्स को, और तुम संभाल रहे हो तो तुमको प्रॉफिट होगा, तुमको हम पैसा दे देते हैं। सो this shows कि माइग्रेंट्स के लिए कितनी ज़्यादा अनएक्सेप्टेबिलिटी बढ़ रही है। यूरोप में ये अनएक्सेप्टेबिलिटी आप कहीं ज़्यादा हद तक देख सकते हो। ऐसे ही आप देखो, आप अगर आप, अ, ऑब्जर्व करो तो डी globalization का फिनोमेना काफ़ी बढ़ रहा है। कंट्रीज अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रही है बॉर्डर्स पर, इसलिए डी globalization हो रहा है। लेकिन ये भी लॉन्ग टर्म में सोचना होगा कि क्या डी सस्टेनेबल है? क्या डी globalization वायबल है? क्या डी globalization के थ्रू आप प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन निकाल सकते हो? क्योंकि आप एक्सेप्ट नहीं करोगे माइग्रेंट्स को, ठीक है, दैट इज फाइन, लेकिन माइग्रेंट्स इसीलिए तो आ रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं पर प्रॉब्लम है। क्या वो प्रॉब्लम आप ही की वजह से क्रिएट नहीं की गई है, चाहे अफगानिस्तान हो, सीरिया हो, इराक हो? या फिर अगर आप इन्हें एक्सेप्ट नहीं करते हो, ठीक है, क्या उससे टेररिज्म राइज नहीं होगा दोबारा? क्या ये लोग वहाँ इराक, सीरिया, अफगानिस्तान में रहकर दोबारा टेररिज्म की तरफ नहीं जाएंगे, रेडिकलाइजेशन की तरफ नहीं जाएंगे? अगर हम अपनी बॉर्डर्स पर इकोनॉमिक जो इम्पोर्ट्स हैं उसको रोक देते हैं तो क्या हमारे खुद के एक्सपोर्ट्स इम्पैक्ट नहीं होंगे? अगर हम वेस्टर्नाइजेशन को बहुत ज़्यादा रेजिस्ट करते हैं और रिएक्शनरी हो जाते हैं तो क्या इससे हमारा मॉडर्नाइजेशन भी रुक सकता है? या फिर हमें हाइब्रिडाइजेशन के स्मार्ट तरीके सोचने होंगे और एक टाइट रोप पर वॉक करते हुए चलना होगा। तो ये अभी और सोचना है इसके बारे में। क्या आप सोचते हैं इस टॉपिक के बारे में और लिख सकते हो कमेंट बॉक्सेस में। वीडियो कैसा लगा ये भी बता सकते हो। और stay connected people, like share subscribe. Thank you so much.